इस पाट का शीर्षक है नटखट चूहा बच्चो एक था चूहा बहुत ही नटखट और बड़ा ही चालाग कुछ न कुछ शरारत करने का उसका हमेशा मन करता रहता था एक दिन उसने अपने दिल में सोचा आज मैं शहर जाऊंगा पारिश के कारण बिल से बहा निकले बहुत दिन बीद गए है घर में बैठे बैठे दिन घबरा आ गया है नटखट चूहा जट पट तयार होकर शहर की ओर निकल पड़ा वो मस्ती से जूमता हुआ चला जा रहा था के रास्ते में उसे एक बड़ी सी कपड़े की दुकान दिखाई दी दुकानदार अपनी दुकान खोल कर अंदर जा ही रहा था के नटखट चूहा भी चुप चाप उसके पीछे अंदर चला गया जैसे ही दुकानदार अपनी जगह पर बैठा उसकी नजर चूहे पर पड़ी दुकानदार ने कहा अरे तु मेरी दुकान में क्या कर रहा है चल भाग यहां से चूहा बोला मैं अपनी टोपी के लिए कुछ कपड़ा खरीदने आया हूँ दुकानदार हसा हट यहां से मैं चूहों को कुछ नहीं बेचता चूहा घुसे में बोला तुम मुझे कपड़ा नहीं बेचोगे दुकानदार बोला भाग यहां से बेकार मेरा समय बरबाद न कर चूहा चिलाया तुम मुझे कपड़ा देते हो या नहीं दुकानदार बोला नहीं, बिल्कुल नहीं इस बार नठखट चुहे ने गाना गाया रातो रात मैं आऊंगा अपनी से न लाऊंगा तेरे कपडे कुटरूंगा दुकानदार डर कर बोला चुहे भाईया, ऐसा न कर रहा मैं अभी तुम्हें रेश्मी कपडे का टुकड़ा देता हूँ और उसने चुहे को रेश्मी कपडे का टुकड़ा दे दिया कपड़ा लेकर चुहा उचलता, कूदता दुकान से बाहर निकल गया फिर वो एक दर्जी की दुकान में आ पहुचा चुहे ने कहा दर्जी जी, मुझे तुमसे कुछ काम है काम? क्या काम? दर्जी ने गुसे से पूछा चुहे ने दर्जी को रेश्मी कपड़ा दिया और कहा क्रेप्या इस कपडे की एक अच्छी टोपी सिल दो दर्जी खसा चल हट यहां से, मेरा समय खराब ना कर मेरे पास तेरा काम करने का समय नहीं है दर्जी ने कहा अब चुहे को घुसा आ गया तुम मेरी टोपी सिलोगे या नहीं? नहीं, नहीं, नहीं दर्जी ने कहा तो ठीक है चुहा बोला और गाने लगा रातो रात में आऊंगा अपनी से न लाऊंगा तेरे कपडे कुतरूंगा दर्जी ने कहा चुहे भाईया, ऐसा ना करना मैं अभी तुमारी टोपी बनाता हूं और थोड़ी ही देर में दर्जी ने चुहे के लिए एक संदर्जी रेशमी टोपी तैयार कर दी नठखट चुहे ने उसे पहना और फिर अपना चेहरा आईने में देखा ये टोपी तो एकदम साधी है हाँ, मैं इस पर चमकीले शितारे लगवाऊंगा चुहे ने सोचा, वो कूदता फांदता दुकान से बाहर निकल गया वो सडक पर शान से चल रहा था कि उसकी नजर एक छोटी सी दुकान पर पड़ी जहां सुनेहरे और रुपहले सितारे बिक रहे थे अंदर जाकर वो इधर उधर उचलने कूदने लगा दुकानदार ने कहा अरे चल यहां से, तु यहां क्या करने आया है चूहे ने कहा मैं अपनी टोपी के लिए सुनेहरे और रुपहले सितारे खरीदने आया हूँ दुकानदार ने कहा भाग यहां से, मुझे बेवकूफ बनाने की कोशिश ना कर एक चूहे को सितारों से क्या मतलब तुम मुझे सितारे बेचोगे या नहीं चूहे ने गुस्से से पूछा नहीं, नहीं, नहीं मैं तुम्हें सितारे नहीं बेचूँगा दुकानदार ने कहा फिर चूहे ने उत्तर दिया रातो रात मैं आऊंगा अपनी सेना लाऊंगा सारी सितारे बिखेरूंगा दुकानदार ने कहा चुखे भाईया ऐसा ना करना मैं तुम्हारी टोपी के लिए रंग बिरंगे सितारे दे दूँगा और यही नहीं उन्हें तुम्हारी टोपी में टांक भी दूँगा हीं, अच्छा, तो जरा जल्दी करो चूहे ने कहा, टोपी बनकर तयार हो गई चूहा टोपी पहन कर आईने के सामने खड़ा हुआ तो खुशी से उसका मन ना चुठा हाँ, अहाँ वो सूचने लगा मैं भी किसी राजा से कम नहीं हूँ मैं अपनी सुन्दर टोपी किसे दिखाऊं चलो, अपनी चमकीली टोपी राजा को ही दिखाता हूँ एक घंटे के अंदर ही नटखट चूहा राज महल में राजा के पासा पहुचा वो राजा के सामने जा खड़ा हुआ हाँ, हाँ राजा अचानक चूहे को देखकर बहुत हैरान हुआ उसने पूछा तुम यहां क्या कर रहे हो चूहे ने कहा महराज, पहले यह बताईए कि मैं इस टोपी में कैसा लग रहा हूँ राजा ने जवाब दिया वाह, तुम तो एक तम राजकुमार लग रहे हो चूहा जटपड बोला अच्छा, तो फिर उत्रो गदी से यहां मैं बैठूंगा राजा को हसी आ गई उसने कहा भाग यहां से मेरा सिंगहासन चूहों के लिए नहीं है केवल एक राजा ही इस पर बैठ सकता है चूहे ने पूछा तो क्या, तुम मुझे अपनी गदी नहीं दोगे? बिल्कुल नहीं मैं तुम्हे अपना सिंगहासन नहीं दूँगा राजा ने उत्तर दिया तो तुम नहीं उत्तरोगे? चूहे ने फिर से पूछा नहीं, नहीं राजा अपनी बात पर अड़ा रहा राजा ने आदेश दिया पकाई लो इस चूहे को सिपाही चूहे को पकड़ने दोड़े चूहा सरपट उनके बीच से निकल गया और सिपाही एक के उपर एक गिर पड़े अब चूहे ने कमर पर हाथ रख कर कहा रातो रात में आऊंगा अपनी सेना लाऊंगा तेरे कान कुद्रूंगा राजा ने सूचा चूहों की फॉस तो पूरे महल को तैसनेस कर देगी वो डर से कापने लगा फिर चूहे ने कहा रातो रात में आऊंगा अपनी सेना लाऊंगा तेरे कान कुद्रूंगा राजा डर से कापने लगा कापती आवाज में उसने कहा चूहे भाईया तुम बेकार में नाराज हो रहे हो मैं अपनी गद्दी से अभी उतरता हूं और तुम शौक से जितनी देर चाहो इस पर बैठ सकते हो चूहा बहुत खुश हुआ शान से वो सिंगहासन पर बैठ गया और काफी देर तक वहां आराम करता रहा रात जब काफी बीट गई वो गद्दी से कूद कर नीचे आया और खुशी खुशी अपने घर को चल दिया उसने शान से अपनी चमकीली टोपी अपने सभी साथियों को दिखाई सभी दोस्त उसकी कहानी सुनना चाहते थे नटखट चूहा अभियाव सुन रहे थे कारिक्रम तक्नीकी समन्वय सतीष लाड़े ध्वन्यांकन दीपक पांडे नर्मान सहयोग दावुदेयाल चत्रुवेदी नर्मान वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्थुती C-I-E-T-N-C-E-R-T